Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं पुरानी एक्रेलिक कलर की बॉटल से सुंदर सा क्राफ्ट। क्राफ्ट नहीं, इसे हम होम डेकोर आइटम बोल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक्रेलिक कलर की एक खाली बॉटल ली है और मॉल्डेड क्ले लिया है। तो मैं पहले मॉल्डेड क्ले को दोनों को मैं अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। आपको पता ही होगा मॉल्डेड क्ले का यूज़ कैसे करते हैं। जो हम मॉल्डेड क्ले ख़रीदते हैं उसमें दो पैकेट आते हैं, हमें उन्हें बराबर क्वांटिटी में मिक्स करना होता है। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा थोड़ा क्ले दोनों ले लिया है और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर ले, कर लिया है। मिक्स करने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा टैल्कम पाउडर मिलाऊँगी ताकि ये हाथों में चिपकेगा नहीं और हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये एमसिल की तरह ही होता है, इसका यूज़ भी हम जैसे हम एमसिल का यूज़ करते हैं इसी, इसका भी यूज़ वैसे ही करना होता है। तो अब मैं मेरी ये छोटी वाली बॉटल ले लेती हूँ और इस बॉटल और ढक्कन पर मैं फेविकॉल की मदद से क्ले से सुंदर सुंदर डिज़ाइन बनाऊंगी। तो मैं यहाँ पर छोटी सी चाय की केटली बना रही हूँ। मैं तो हमारे इधर तो चाय की केटली ही बोलते हैं, आपके इधर क्या बोलते हैं कमेंट करके बताना ज़रूर। तो पहले मैं ढक्कन पे डिज़ाइन बना लेती हूँ। तो कुछ इस तरीके से मैं डिज़ाइन बना रही हूँ। इसके बाद मैं जो कांच की बॉटल है उस पर डिज़ाइन बनाऊँगी। तो हम इसे बना रहे हैं, तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसी और भी मज़ेदार वीडियो आपको देखने को मिलती रहे। और अगर वीडियो आखिरी तक देखने के बाद अच्छी लगे तो लाइक भी करना और अपने दोस्तों को भी शेयर ज़रूर करना। और अगर कोई और वीडियो आप बनवाना चाहते हो तो मेरी किसी भी वीडियो में कमेंट करके बता सकते हो। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर अब मैंने ढक्कन पर कुछ इस तरीके की डिज़ाइन की है और मैं यहाँ एक स्टैंड बना रही हूँ। तो इसे सूखने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए हमें इसे बहुत अच्छे से रखना पड़ता है ताकि जो हम इसमें शेप दे रहे हैं वो वही शेप सूखते टाइम भी रहे। तो अब अभी तो ये थोड़ा ऐसे गीला रहेगा, लेकिन हमें इसे अच्छे से रखना पड़ेगा ताकि जो हमने शेप दिया है वैसा ही रहे और ये अच्छे से सूख जाए। तो यहाँ पर मैं साइड में कुछ डिज़ाइन भी बना ले रही हूँ। सिंपल ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है, डिज़ाइन थोड़ी अच्छी लगती है। तो अब हमें इसे ऐसे रखना है कि सूखते टाइम ये जो शेप दिया है वैसा ही सूखे। तो मैंने साइड में उसे रख दिया था सूखने के लिए। अब हम कांच की बॉटल पर काम करेंगे। तो कांच की बॉटल पर भी जो मैं क्ले का यूज़ करूँगी, मैंने उसे भी थोड़ी देर सूखने के लिए रखा था। कम से कम हमें आधे से एक घंटा इसे सूखने रखना पड़ता है, उसके बाद हम इस पर कलर कर सकते हैं। लेकिन मॉल्टेड क्ले बहुत अच्छी होती है, पत्थर के जैसे हार्ड हो जाती है, फिर वो टूटती नहीं है, इसलिए मुझे ये बहुत अच्छी लगती है।
इससे पहले भी मैंने कई बार मॉल्डेड क्ले का यूज़ कर लिया है। मेरे दो चार मॉल्डेड क्ले के जो छोटे बॉक्स आते हैं वो ख़त्म हो चुके हैं। मैं, मुझे ये वाली क्ले बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है तो मैं अधिकतर इसी का यूज़ करती हूँ। आप भी यूज़ करना चाहो, ख़रीदना चाहो तो फ़्लिपकार्ट या अमेज़ोन से ख़रीद सकते हो। मैं अधिकतर अमेज़ोन से ही परचेस करती हूँ। वहाँ काफ़ी अच्छे प्राइस में हमें मिल जाती है। तो इस बॉटल पर मुझे कुछ इस तरीके की डिज़ाइन बनाना था और अब इसे सूखने के लिए मुझे ऐसे रखना पड़ेगा ताकि हमने जो शेप बनाया वो गड़बड़ ना हो। अब हमारी बॉटल सूख चुकी थी, कम से कम आधा, आधे से ज़्यादा घंटे हो चुके थे। तो अब हम इसमें करेंगे कलर। तो बॉटल में कलर करने के लिए मुझे लेना है ब्लू कलर। मैंने ग्रीन कलर ले लिया था, पर मुझे इसमें लाइट ब्लू कलर करना है। मुझे लाइट ब्लू कलर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, मेरा फेवरेट कलर है ये। तो यहाँ पर पूरी बॉटल पर हम लाइट ब्लू कर देंगे और ढक्कन पर जो ऊपर छोटी सी डिज़ाइन बनाई है उस पर लाइट ब्लू कर देंगे, बाकी हम दूसरा कलर करेंगे। तो चलो इसमें फटाफट से कलर कर देते हैं। मैं पूरा अच्छे से कलर करके तो बताऊँगी नहीं, लेकिन अच्छे से ही कलर करेंगे। वीडियो को ज़्यादा बताने में वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाती है, तो आप भी आराम से कलर करें। और हाँ, मैंने इससे पहले वाइट कलर नहीं किया तो थोड़ा मुझे डबल कलर करना पड़ा। आप अगर बॉटल पे पहली बार वाइट कलर कर लोगे या जैसो का यूज़ करोगे तो कलर एक बार ही करना पड़ेगा। और ढक्कन में भी थोड़ा सा कलर कर लेती हूँ, बाकी जो एक्स्ट्रा कलर बचे, एक्स्ट्रा जो जगह बची है उसमें मैं रेड कलर करने वाली हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी कलर कर सकते हो, जो कलर आपको पसंद है आप वही कलर का यूज़ करना। लेकिन ये बनने के बाद बहुत अच्छी लगती है, मैंने भी देखा था, मुझे लगा था कि पता नहीं कैसी बनेगी और कैसी लगेगी, लेकिन जब बनाई मैंने मेरे हाथों में रखी तो मुझे बहुत पसंद आई। मैंने मॉल्डेड क्ले से पहले बहुत सुंदर मिरर डेकोरेट किया है। फ़ोटो में देखने पे इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है, लेकिन जब हम रियल में बनाते हैं और देखते हैं तो वो बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। मैंने भी जब बनाया मिरर को तो बहुत सुंदर लग रहा था, एकदम विंटेज मिरर का लुक दे रहा था। अगर आप देखना चाहो तो मेरे चैनल shivani art gallery की प्ले लिस्ट clay craft में जाकर देख सकते हो। वहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा मॉल्डेड क्ले का जो मैंने यूज़ किया है वो दिखेगा। और मैंने दो तीन मिरर डेकोरेट किए हैं तो वो भी आपको मिल जाएँगे, तो आप एक बार जाकर देखना ज़रूर। तो मैंने इन दोनों में कलर कर दिया है। अब इसे सूखने के बाद इस पर मैं वाइट कलर का यूज़ करने वाली हूँ। तो वाइट कलर से हम ढक्कन और बॉटल दोनों पर थोड़ी थोड़ी डिज़ाइन बना देंगे, क्योंकि अभी ये थोड़ा सिंपल लग रहा है। डिज़ाइन बनाने के बाद थोड़ा और अच्छा लगने लगेगा। तो मैं तो यहाँ पर वाइट कलर से बना रही हूँ, आप येलो कलर से बना सकते हो। पहले मैंने सोचा था कि यार येलो कलर से बनाऊँ, फिर फिर मैंने वाइट कलर से बना लिया। थोड़ा कभी कभी कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा कलर यूज़ करें या क्या यूज़ करें। तो यहाँ पर अब ये दोनों, इसमें मैं कुछ दूसरी डिज़ाइन बनाने वाली हूँ। मैंने क्या किया था, ये बॉटल सूखी नहीं थी, अच्छे से क्ले सूखा नहीं था और मैं कलर करने के लिए उठा के ले आई तो वो वापस से टूट गया था। फिर मैंने उसे फिर से चिपकाया और फिर सूखने के लिए रखा। फिर थोड़ी देर बाद मैंने कलर किया और आप ये वीडियो बनाई। मैंने इससे पहले ये एक बार टूट चुकी थी क्योंकि वो सूखा नहीं था। टूटा नहीं था मतलब वो जो मैंने क्ले लगाया वो निकल गया था क्योंकि वो गीला था। तो यहाँ पर अब मैंने बॉटल में इस तरीके के डिज़ाइन बनाई और आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर आपको पूरी बॉटल बना, बताती हूँ। ये कितनी सुंदर लग रही है, हम इसे कहीं भी रख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मेरी वीडियो बन चुकी है और आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। और मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।